Nifty 50 का एक स्टॉक हुआ करता था जो लगभग आज के डेट में लगभग डेली थर्टी परसेंट के हिसाब से भाग रहा है। मतलब खबर ऐसी है जैसे मानो कि कुछ नया कर दिखाने वाली है और ये स्टॉक तो लगभग एलन मस्क के रॉकेट से भी बहुत तेज भाग रहा है, मतलब बहुत ही तेज भाग रहा है। ऐसे स्टॉक्स को आज तक मतलब देखा ही नहीं था कि जो भी स्टॉक्स भागता है ऐसी खबर खबर आने पे केवल थर्टी परसेंट का स्पीड मतलब काफ़ी ज़्यादा होता है भाई, इतना स्पीड। क्योंकि जनरली जब कोई भी अच्छी खबर भी आती है तो लगभग स्टॉक ज़्यादा ज़्यादा टेन टू ट्वेंटी परसेंट भागते हैं। मैक्सिमम जो सर्किट होता है ना वो ट्वेंटी परसेंट का होता है, जो सेबी के हिसाब से सेट किया गया है। लेकिन ये सारे सर्किट को, सारे लेवल को, सारे रूल्स को तोड़ते हुए आगे बढ़ रहा है। भाई खबर क्या है वो भी जान लेंगे। और लगभग पहले ये स्टॉक जो है Nifty 50 का एक दिग्गज मतलब बादशाह स्टॉक हुआ करता था। हालांकि जब वो स्टॉक मतलब जो कंपनी के मैनेजमेंट है कंपनी को सही तरीके से नहीं चला सके तो फिर कंपनी को धीरे धीरे निकाल दिया गया वहाँ से। ये देख सकते हो एनएसई का ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर देखने को मिला। लगभग आज के डेट में ही अगर आप यहाँ पर जानने की कोशिश करोगे, देखने की कोशिश करोगे तो स्टॉक लगभग थर्टी परसेंट से भी ज़्यादा भागा है। मतलब यहाँ पर देख सकते हो सेवेंटी एट रुपीज़ की तेज़ी है भाई। भाई तीन सौ रुपये का तो शेयर ही है, हाँ, और सेवेंटी एट मतलब सौ रुपये की तेज़ी ही देखने को मिल गई। इतनी तेज़ी मतलब भाग रही है स्टॉक पकड़ना बहुत मुश्किल है मानो, ऐसा लग रहा है। यहाँ पर कंपनी का फेस वैल्यू केवल एक रुपये का यहाँ पर देखने को मिला, मतलब कोई स्प्लिट और कोई बोनस वगैरह भी मतलब मिलने का चांसेस नहीं है। कंपनी के पास रिजर्व भी कुछ खास नहीं है इस वजह से। कौन सी कंपनी है मुझे लगता है कि बहुत सारे लोगों को ऑलरेडी पता है। हालांकि मॉर्निंग ही मैंने जो है एट थर्टी को ही मैंने वीडियो बना दिया था, मॉर्निंग में ही एट थर्टी को, क्योंकि देखो कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मॉर्निंग में ही बताना ज़्यादा अच्छा रहता है मॉर्निंग में, क्योंकि अगर आपको मॉर्निंग में पता चल गया तो भाई ये जो सारे स्टॉक्स हैं ना इसका बेनिफिट आप ले सकते हो। यहाँ पर देख सकते हो जी एंटरटेनमेंट, लगभग जी एंटरटेनमेंट में इतनी तेज़ी देखने को मिली है और केवल एक महीने में ये स्टॉक्स ने लगभग पैसे को डबल कर दिया है। और पैसे को डबल्स करने में लगभग इसने जो है केवल दो स्टेप लिए हैं। फर्स्ट यहाँ थर्टी परसेंट और सेकंड यहाँ थर्टी परसेंट, सिक्सटी परसेंट, और ये धीरे धीरे यहाँ से थर्टी परसेंट स्टॉक्स ने ले लिया। मतलब केवल एक महीने में स्टॉक्स ने लगभग जो है पैसा डबल कर दिया है। अब भाई खबर क्या आ रही है वो समझ लेते हैं। लगभग मॉर्निंग में एट ओ क्लॉक की ये खबर आ चुका था। याद रखो मॉर्निंग में एट ओ क्लॉक की ये खबर आ चुका था और बाजार में लगभग जो है ये स्टॉक खबर कब आना स्टार्ट हुआ, लगभग जो है नाइन ओ क्लॉक के आसपास। या तो कुछ लोग अवेयर नहीं थे, जिसकी वजह से कुछ लोगों के हाथ से भी फिसल गया ऐसा स्टॉक। देखो हालांकि अगर मुझे खबर पता थी लेकिन फिर भी मैं ऐसे स्टॉक्स में निवेश करना मतलब नहीं समझता, क्योंकि मुझे डर है क्यों ऐसे स्टॉक जिस हिसाब से भाग रहे हैं भाई उस हिसाब से गिर भी सकते हैं। याद रखो खबरों के दम पे और प्रॉफिट के दम पे स्टॉक को खरीदना दोनों अलग होता है। यहाँ पर खबर क्या है यहाँ पर देख सकते हैं, जी एंटरटेनमेंट जो है ना मर्ज होने वाला है, अप्रूवल मिल चुका है, मतलब कि एग्रीमेंट हो चुका है यहाँ पर। और ये लगभग किसके साथ होने वाला है, सोनी के साथ होने वाला है। अब ये दोनों मिल के एक काफ़ी अच्छा खासा प्लेटफॉर्म बनाने की मतलब इसमें है, क्या बोलूँ, अच्छा खासा प्लेटफॉर्म बनाने की जोर शोर से लगे हुए हैं। इस तेजी के पीछे के वजह भी चार घंटे पहले केवल यही बताया जा रहा है। जी एंटरटेनमेंट शेयर में लगभग 25 परसेंट, मतलब अभी इवनिंग होते होते लगभग 30 परसेंट से भी ज़्यादा तेजी है। तो ये आ, क्यों हुई ऐसा? तो मर्जर जो अनाउंसमेंट किया गया है ना सोनी के साथ, इसी की वजह से जो है लगभग ये एक खबर आते हुए नजर आ रही है। अब इसकी मतलब जो एडवांटेजेस है ना उसको समझने की कोशिश करो। अगर जी और सोनी दोनों मिल जाते हैं मर्ज हो जाते हैं तो ये एक क्रिएट करेंगे लार्जेस्ट एंटरटेनमेंट यहाँ पर देख सकते हैं नेटवर्क इन इंडिया, जो कि लगभग 26 परसेंट व्यूअरशिप शेयर्स को यहाँ पर रखेंगे अपने पास। अभी देखो मैं आपको बताना चाहता हूँ, मर्जर का मतलब क्या होता है। मर्जर का मतलब होता है कि भाई दोनों तकलीफ, दोनों कंपनी कब तकलीफ में है तो भाई दोनों को मर्ज कर तो एक साथ मिलकर रहेंगे वो लोग, कोई टेंशन की बात नहीं, दुनिया में सर्वाइव कर पाएंगे। लेकिन यहाँ पर मर्जर का सिचुएशन कुछ अलग ही है भाई। ये जो मर्जर दिख रहा है ना, वर्ड वही रहेगा लेकिन सिचुएशन अलग है। सिचुएशन ये है कि सोनी को जरूरत नहीं है भाई तुम मर्ज हो या ना हो, तुम्हारे चक्कर में नहीं बैठा हुआ, और जी भी ये सोनी के चक्कर में नहीं बैठा भाई। मैनेजमेंट मैनेजमेंट कंपनी को सही तरीके से संभाल नहीं पाया, नहीं तो भाई जी एंटरटेनमेंट बिल्कुल, देखो भाई मर्ज होने का जरूरत ही नहीं था, कंपनी बिल्कुल डेट फ्री है, काफ़ी अच्छा Market कैप है देखने को, और कंपनी का कैश फ्लो भी अच्छा है। भाई यहाँ पर फॉरेन डोमेस्टिक वालों ने बहुत मोटा माल उठा रखा है, ऐसा नहीं है कि लगभग जो है सारा शेयर जो है मतलब पब्लिक के पास है, ऐसा भी नहीं है। कंपनी तो बहुत ही मजबूत है, इसका बैलेंस शीट भी मजबूत है, फिर क्यों मर्ज हो रहा है? मर्ज इस वजह से हो रहा है कि जितने भी यहाँ पर फॉरेन इन्वेस्टर वगैरह थे उन्होंने बोला कि भाई देखो जो कंपनी के मालिक हैं या जो भी वो चला रहे हैं, बिजनेस को चला रहे हैं, मैनेजमेंट को, उनको हटाओ, उनको हटाओ। और उनको हटाने के चक्कर में तो भाई नया मैनेजमेंट इतना जल्दी ढूंढना, समझ रहे हो ना, इतना जल्दी नया मैनेजमेंट को ढूंढना और तैयार करना थोड़ा मुश्किल होता है। तो इन्होंने सोचा कि क्यों ना सेम दूसरी कंपनी को दे दिया जाए, उसकी मैनेजमेंट ही इसको चला लेगी, उसको भी बेनिफिट होगा और पब्लिक को भी बेनिफिट होगा। तो अब समझ में आया, तो ये मर्जर मतलब अच्छी चीज़ों के लिए हो रहा है। यहाँ पर हज़ार करोड़ की Market कैप है कंपनी की, और लगभग ये कंपनी बिल्कुल डेट फ्री है। साठ परसेंट तो केवल फॉरेन वालों के पास हिस्सेदारी है, और लगभग उससे और फिर जो बीस तीस परसेंट के आसपास तो मैं आपको बोलूँगा डोमेस्टिक वाले जो भारत देश के हैं उसमें से राकेश झुनझुनवाला भी है, उन्होंने भी माल खरीद रखा है, और बाकी जो प्रमोटर्स के पास है चार पाँच परसेंट उन्होंने माल बेच दिया था क्योंकि उनको कंपनी चलाने में इंटरेस्ट नहीं थी। और ये कंपनी का देखो तो देख सकते हैं इंडियंस लार्जेस्ट टेलीविजन नेटवर्क ही आपको बताया जा रहा है, मतलब बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है ये जो यहाँ पर है ये। अगर मैं आपको शॉर्ट में बताऊँ तो डिजिटल बिजनेस और ऊपर से देख सकते हैं movie production house, music business और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो ये कंपनी कर लेती है। इन्वेस्टमेंट यहाँ पर देख सकते हैं, मतलब बहुत सारे काम करती है कंपनी। इसका खुद का भी मतलब प्रोडक्शन हाउस वगैरह भी है और इसके खुद के पास जो है म्यूजिक राइट वगैरह भी होते हैं। यहाँ पर कंपनी बता रही है कि कंपनी ऑफर 46 डोमेस्टिक चैनल जो लगभग दो लाख ढाई लाख घरों में जो है ये जाता है, मतलब 46 काफ़ी बड़ा प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर अगर मैं आपको बता दूँ तो लगभग ये जो चैनल वगैरह जो सिस्टम चलते हैं इसमें लगभग जो है अंबानी जी ने भी कुछ खरीदा है, इसमें भी आ, उनका भी है, कंपनी है, याद नहीं आ रहा। और इसी की वजह से सारे स्टॉक्स में भी तेज़ी देखने को मिला। देख सकते हो टीवी एटीन ब्रॉडकास्ट, इसमें भी लगभग आपको छः से सात परसेंट की तेज़ी देखने को मिली। इसके पीछे का रीज़न क्या था? रीज़न कुछ नहीं था, जब लीडर दौड़ रहा है तो पीछे जो लेजर वगैरह है वो भी दौड़ेंगे। और ये तो आपको पता ही है एनडीटीवी ये क्यों दौड़ रहा है भाई, पिछले पाँच दिनों में इसने भी लगभग तीस परसेंट का रिटर्न दे रखा है और ये भी दौड़ रहा है। इसके पीछे दो रीज़न है, इसका लीडर और लगभग एक खबर आ चुकी थी कि अडानी जो है इस कंपनी को खरीदने वाले हैं। ये एक रूमर था, मतलब एक अफवाह थी, याद रखो रियलिटी नहीं था, इसी के दम पर ये स्टॉक भाग रहा था। अब पता नहीं क्या सही है गलत है, मतलब ऑफिशियल खबर आएगी तो ही मैं आपको बता पाऊंगा, क्योंकि जो कंफर्म नहीं है, मैं नहीं बता नहीं बता सकता ना। तो इस वजह से ये सारे स्टॉक्स मैं आपको बोलूँगा, सारे स्टॉक्स यहाँ पर दौड़ रहे हैं अभी। अगर आप देखोगे यूट्यूब में जाके परफेक्ट वे ऑफ मार्केट में मॉर्निंग का मॉर्निंग का वीडियो अगर आप देखो तो लगभग देख सकते हैं जस्ट एट आवर्स अगो यहाँ पर मैंने जी एंटरटेनमेंट के ऊपर वीडियो बना रखा था एट आवर्स अगो, सही है। लेकिन फिर भी मैंने इस वीडियो में कंफर्म नहीं मैंने नहीं बताया था कि भाई देखो ये ऐसे स्टॉक को खरीदना चाहिए, क्योंकि खबरों के दम पे काफ़ी ज़्यादा दौड़ रहे हैं, तो डर रहे यार, मतलब आजकल के डेट में लोग डिलीवरी उठा ही नहीं रहे हैं। देखो डिलीवरी उठाने वाले भी तो लोग होने चाहिए ना, तो लोग प्रॉफिट बुकिंग करने वाले यहाँ पर दिख रहे हैं। केवल ट्वेंटी परसेंट डिलीवरी उठाया गया है, मतलब सोचो स्टॉक में इतनी बड़ी तेजी है। और कुछ कुछ स्टॉक्स मैं आपको ऐसा दिखा दूंगा जिसमें अपोजिट, अपोजिट का मतलब क्या होगा कि किसी स्टॉक्स में पाँच परसेंट की गिरावट है तो उस स्टॉक्स में कम से कम पचास परसेंट की डिलीवरी उठाई जाती है। मतलब गिरावट है तो दबा के लोग खरीदते हैं और स्टॉक भाग रहा है तो देखो लोग खरीद ही नहीं रहे यहाँ पर। दस परसेंट की डिलीवरी तो जनरली दस से पंद्रह परसेंट की डिलीवरी तो लोग कहीं पर भी ऐसे उठाते रहते हैं, लेकिन भाई तब बीस परसेंट भी एक नॉर्मली हो गया। मतलब इतनी बड़ी तेजी के बाद भी लोगों का रिएक्शन देखने को मिला तो वो था सेल साइड, सेल साइड, सही है। तो इसलिए मैं आपको बोलूँगा कि ठीक ठाक है, मैं आपको बोलूँगा ठीक ठाक, ओके ओके है, बस ओके ओके है। ये मेरे हिसाब से ये जो स्टॉक है उतना भी कुछ खास नहीं मैं आपको बोलूँगा, क्योंकि स्टॉक ने बहुत मतलब चार पाँच सालों से लोगों को लगभग फंसा के रखा था, मैं आपको बोलूँगा। ठीक है, देखेंगे आगे क्या होता है क्या नहीं होता है। देखो जंप अगर मार रहा है, जो स्टॉक जितनी तेज़ी से भाग रहा है भाई, तो तेज़ी में आप उत्तेजित मत हो जाओ, आपको नुकसान हो सकता है भाई, मैं आपको बोल सकता हूँ। ज़्यादा स्पीड दौड़ने की कोशिश ना करो, ह्यूमन बीइंग है, कुछ भी हो सकता है कि नहीं, रोबोट नहीं है हम लोग। तो इसलिए मैं बोलूँगा थोड़ा ध्यान से, बाकी मर्जी आपकी है। स्टॉक का आपके सामने है, रीज़न भी मैंने आपको बता रखा है, सब कुछ यहाँ बता रखा है आपको। मार्केट है, एक ना एक लहर आते रहती है, कभी देखो IT sector में कुछ स्टॉक दौड़ते हैं, कभी किसी और सेक्टर में स्टॉक दौड़ते रहते हैं, तो ये एक लहर है। कभी टेक्सटाइल सेक्टर में स्टॉक दौड़ते रहते हैं, तो एक लहर है, उसके बाद सब कुछ शांत हो जाता है। तो लहर से पहले खरीदो, ज़्यादा अच्छा रहेगा, बीच में जाओगे तो फिर प्रॉब्लम हो सकती है। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो, अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हो तो आप अपने डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आप N S C, B S C, mutual fund कुछ भी खरीद सकते हो, कोई टेंशन की बात नहीं है। जो चार्जेस वगैरह हैं बहुत छोटे रहेंगे भाई, डीमेट अकाउंट तो बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में, जो हर जगह देखने को मिलता है। देखो एंजल अब एंजल वन बन चुका है, नंबर वन स्टॉक ब्रोकर्स देखने को मिला यहाँ पर, जैसे मैंने आपको बताया N S C B S C, तो यहाँ पर देख सकते हो एंजल नंबर वन बन चुका है। यहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ होता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हो।